Drishti IAS के Audio Article प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का Audio Article Business Standard में प्रकाशित लेख, Aadhaar is not progress, it is dystopian और The Hindu में छपे is Aadhaar a breach of privacy लेखों का सम्मिलित सारांश है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट भी शामिल हैं। यह आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के शासन व्यवस्था और ई गवर्नेंस खंड से जुड़ा हुआ है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं। आधार की स्वीकार्यता का सवाल। हम इतिहास के उस असाधारण मोड़ पर खड़े हैं, जहाँ पुरानी और सुपरिचित व्यवस्था की विदाई हो रही है और नई व्यवस्था दस्तक दे रही है। भले ही वह अस्थिर व अनिश्चित है, मगर यह अस्थिरता ही वह चीज़ है जो भारत को शासन की नई तस्वीर गढ़ने का अवसर दे रही है। इसी क्रम में Adhaar Card भी है, जो महज एक संख्या होते हुए भी न सिर्फ़ हमारी ज़िंदगी बल्कि शासन विधान के पूरे स्वरूप को बदलने का मादा रखती है। बतौर भारतीय नागरिक लोगों के पास इससे पहले भी कई पहचान पत्र रहे हैं, जैसे ration card, driving licence, passport वगैरह। लेकिन कभी इनमें से किसी का आम लोगों के जीवन पर इतना दबदबा नहीं रहा। इधर कुछ वर्षों से लोग पसोपेश में हैं कि वे आधार संख्या को आखिर ज़रूरी क्यों माने। पर सरकार ने धीरे धीरे तमाम फर्जी पहचानों को खत्म करने के उद्देश्य से इसे तकरीबन हर चीज़ में अनिवार्य कर दिया है। लेकिन इधर जिस तरह इसमें दर्ज करोड़ों लोगों की निजी जानकारियाँ लीक हुई हैं, उससे सवाल उठ रहा है कि कहीं सरकार बदलाव का यह काम हमारी निजता में खलल डालने की कीमत पर तो नहीं कर रही। सोचने की बात यह भी है कि पिछले महीने सुप्रीम कोर्ट में Adhaar Card की अनिवार्यता को लेकर चल रहे एक केस की सुनवाई में केंद्र सरकार ने कहा कि नागरिक अपने शरीर के अंगों पर पूर्ण अधिकार का दावा नहीं कर सकते और आधार नामांकन के लिए फिंगरप्रिंट और आँख की पुतलियों के डिजिटल नमूने देने से इनकार नहीं कर सकते। यह बात भी संदेह पैदा करती है। लबोलुआब यह कि Adhaar Card के पक्ष और विपक्ष के तर्क को समझते हुए इसकी स्वीकार्यता साबित करना ज़रूरी है, वरना इससे विकास की रफ्तार तेज हो न हो, संदेह का विचार ज़रूर तेज हो जाएगा। Adhaar Card की अनिवार्यता या स्वीकार्यता के पक्ष या विपक्ष में तर्क वितर्क से पहले यह जानने की ज़रूरत है कि आखिर आधार क्या है और इसका विकास किन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किया गया। आधार 12 अंकों की एक विशिष्ट संख्या वाला कार्ड है जो विभिन्न सरकारी कामकाज में पहचान पत्र के रूप में इस्तेमाल किया जाता है।
आधार नामक पहचान पत्र उंगलियों की छाप और आंखों के चित्र से बनते हैं। इसकी नकल दुनिया में कोई नहीं कर सकता। इसमें धारक का नाम, पता, व्यवसाय, बैंक खाता नंबर और अन्य कई जरूरी जानकारियां रहती हैं जो सरकारी डेटा बैंक में जमा रहती हैं। दरअसल UIDAI की स्थापना भारत के सभी निवासियों को आधार नाम से एक विशिष्ट पहचान संख्या यानी यूआईडी प्रदान करने के लिए की गई थी, ताकि इसके जरिए सारे फर्जी पहचान समाप्त किए जा सकें। एक सांविधिक प्राधिकरण के रूप में अपनी स्थापना से पहले UIDAI तत्कालीन योजना आयोग के अधीन 2009 से ही कार्य कर रहा था। बाद में सरकार द्वारा सरकारी कार्य आवंटन नियमों में संशोधन करके 12 सितंबर 2015 को UIDAI को तत्कालीन सूचना और प्रौद्योगिकी विभाग से संबद्ध कर दिया गया। पहला यूआईडी नंबर महाराष्ट्र के निवासी नंदुरबार को 29 सितंबर 2010 को जारी किया गया। प्राधिकरण द्वारा अब तक 113.7 करोड़ से अधिक भारतीय निवासियों को आधार नंबर प्रदान किए जा चुके हैं, इसलिए Adhaar Card के पक्ष में विभिन्न तर्क दिए जाते हैं। जैसे सरकार कहती है कि Adhaar Card हमारे पहचान पत्र, passport, PAN card, ration card, मतदान पत्र आदि सबका काम एक साथ करेगा, अतः धोखाधड़ी से बचने के लिए आधार जरूरी है। कोई नकली बैंक खाता नहीं खोल सकेगा, बैंक के जरिए कोई काला धन जमा नहीं कर सकेगा, अपना पैसा नकली नाम से विदेश नहीं ले जा सकेगा, सरकारी धन में लूटपाट नहीं मचा सकेगा, इसलिए भी Adhaar Card जरूरी है। फर्जी पैन कार्ड का इस्तेमाल आतंकवादियों तक पैसा पहुंचाने और ब्लैक मनी को आगे बढ़ाने में भी किया जाता है, इसलिए Adhaar Card लाने का मकसद एक सुरक्षित और मजबूत प्रणाली को हासिल करना था ताकि किसी व्यक्ति की पहचान झूठी नहीं बन पाए। इसलिए निजता के नाम पर जताई जा रही चिंता को सरकार ने फर्जी करार दिया है। आधार के कारण गरीबों के लिए चलाई जाने वाली योजनाओं के साथ साथ पेंशन योजनाओं पर केंद्र ने लगभग पचास हजार करोड़ रुपए की बचत की है, क्योंकि इससे यह सुनिश्चित करने में सुविधा हुई है कि सरकार द्वारा चलाई जा रही जन कल्याण योजनाएं उन लोगों तक ही पहुंचे जो इन योजनाओं का लाभ पाने के हकदार हैं। आधार आतंकियों तक पैसे पहुंचाने और ब्लैक मनी के विस्तार को रोकने का एक असरदार हथियार होने के साथ साथ आतंकवादी घटनाओं के समय आतंकी की शिनाख्त का माध्यम भी बनता है। भारत में आंतरिक सुरक्षा और आतंकवाद एक बहुत बड़ी चुनौती है, इसलिए यहां भी आधार की बेहद आवश्यकता है। सूचना क्रांति के इस दौर में व्हाट्सएप, गूगल, फेसबुक, ट्विटर आदि हर जगह पर हमारा डेटा पड़ा हुआ है, जबकि आधार में तो हमारा डेटा सुरक्षित रहता है। इसलिए माओवादी और आतंकवादी हिंसा से निपटने के लिए और अंततः भारतीय सुरक्षा के लिए नागरिकों को यह छोटा सा त्याग करना जरूरी है।
संपत्ति की रजिस्ट्री के लिए किसी को अपनी उंगलियों के निशान देने की जरूरत होती थी और जब कोई ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट बनवाने जाता था तो उसे भी उसी स्थिति का सामना करना पड़ता था। जब राज्य कुछ सुविधाएं दे रहा है तो वह आपकी पहचान रखने का हकदार तो है ही। यद्यपि नागरिकों की निजता और गोपनीयता के मुद्दे पर Adhaar Card पर सवाल खड़े किए जाते रहे हैं, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने एक फैसले में इसे स्वैच्छिक माना है, जबकि राष्ट्रीय सुरक्षा और विभिन्न योजनाओं के लाभ को जनता तक पहुंचाने के लिए केंद्र सरकार इसे अनिवार्य बताने पर तुली हुई है। इसलिए इस संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट के अंतिम फैसले का इंतजार करना लाजमी है। यदि पक्ष को देखें तो लगता है जैसे सच में Adhaar Card हमारे जीवन को बेहतर बनाने का एक जरिया साबित होगा, लेकिन सिक्के के एक पहलू को देखकर कोई फैसला करना सही नहीं कहा जा सकता। इसलिए आधार के विपक्ष में भी कई तर्क हैं जिन्हें ठीक से समझना चाहिए। पहला, तेरह करोड़ Adhaar Card की जानकारी लीक हो गई है और सुप्रीम कोर्ट में भारत सरकार ने यह मान भी लिया है, इसलिए आधार संख्या को गोपनीयता की रक्षा वाला नहीं माना जा सकता। दूसरा, अनिवार्य सेवाओं में सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अवमानना करके आधार नंबर लागू कर दिए जाने से राज्य सरकारों और स्थानीय निकायों द्वारा अफरा तफरी में व्यापक पैमाने पर जो Adhaar Card बनवाए गए वे भी सरकारी एजेंसियों के बजाय ठेके की एजेंसियों से बनवाए गए हैं। इसमें सुरक्षा का इंतजाम बेहद ढीला है। तीसरा, आधार नंबर अनिवार्य बना दिए जाने पर नागरिक, नागरिकता और मानवाधिकार से भी आधार नंबर न होने की स्थिति में इंसान वंचित है। यानी नागरिक सिर्फ आधार नंबर है। आधार नंबर न हुआ तो किसी नागरिक का कोई वजूद ही नहीं, उसके कोई नागरिक, संवैधानिक, मौलिक या मानवाधिकार नहीं है। वह किसी भी बुनियादी सुविधा का हकदार नहीं है। चौथा, कई लोगों को लगता है कि निजता का सवाल केवल अमीर और प्रभावशाली लोगों के लिए चिंता का विषय है, लेकिन यह सही नहीं है। हम सब की निजता की सीमाएं होती हैं और हम नहीं चाहते कि दूसरा कोई इसका उल्लंघन करे। गरीब लोग केवल सिर पर छत के लिए घर नहीं बनाते, बल्कि उन्हें निजता भी चाहिए होती है। वो अपने बैंक अकाउंट की जानकारी गोपनीय रखना चाहते हैं, इसलिए इसमें सेंधमारी का हक आधार नंबर को भी नहीं दिया जा सकता। पांचवा, आधार नंबर हुआ तो नागरिकों की गोपनीयता, संप्रभुता, स्वतंत्रता सब पर प्रश्न चिन्ह लग जाएगा। उनकी तमाम गतिविधियों की पल पल निगरानी होगी। नागरिकों के सपनों, उम्मीदों, विचारों, मत, विवेक और जीवन यापन सब कुछ नियंत्रित होगा। यह नियंत्रण जितना राष्ट्र का होगा, उससे कहीं ज्यादा आपराधिक तत्वों और निजी कॉरपोरेट देशी विदेशी कंपनियों का होगा। साथ ही इससे उपभोक्ता बाजार, ई बिजनेस और डिजिटल लेन देन बहुत तेजी से बढ़ा है, लेकिन इन पर न तो भारत सरकार और न ही रिजर्व बैंक का कोई नियंत्रण है। यह आगे चलकर भारी आर्थिक अराजकता पैदा कर सकती है और इसमें समूची बैंकिंग प्रणाली ध्वस्त हो सकती है।
सच तो यह है कि Adhaar Card के पक्ष विपक्ष का यह तर्क लंबे वक्त से चल रहा है, इसलिए इसके समाधान का रास्ता देखना लाजमी है। जहां तक इसकी अनिवार्यता का सवाल है तो सुप्रीम कोर्ट ने आधार नंबर को स्वैच्छिक करार दिया है, अनिवार्य नहीं। इसलिए केंद्र सरकार द्वारा उसका पालन किया जाना शक्ति संतुलन के सिद्धांत को बनाए रहने के लिहाज से उठाया गया कदम है। लेकिन आधार नंबर पर जो सवाल लोगों की गोपनीयता और सुरक्षा चिंताओं को लेकर उठाए जाते हैं, उसे सरकार द्वारा गंभीरता से लिए जाने की जरूरत है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 19 और 21 तथा सुप्रीम कोर्ट के कई फैसलों में भी निजता को वरीयता प्रदान की गई है। इसलिए सरकार द्वारा Adhaar Card को अपने नागरिकों पर थोपे जाने की बजाय उसे स्वेच्छा से और स्वाभाविक रूप से धीरे धीरे लागू करवाने की कोशिश करनी चाहिए। नागरिक अधिकार और सरकारी नियंत्रण के बीच की सीमा रेखा को एक बार फिर से परिभाषित करने की जरूरत है। राष्ट्रीय सुरक्षा और मौलिक अधिकार के बीच भी एक विस्तृत चर्चा की आवश्यकता है ताकि आधार नंबर के मकसद के पीछे और भी ज्यादा तार्किक स्पष्टता हो। अंत में यही कहना ठीक है कि कोई भी चीज पूर्ण यानी एब्सोल्यूट नहीं होती। संविधान भी एक न्यूनतम शासनिक विधान तैयार करता है जिसमें जनता की इच्छा शामिल हो। सच है, नागरिकों के शरीर पर भी युक्तियुक्त निर्बंधन लगाए गए हैं, लेकिन सोचने वाली बात है कि आत्महत्या की स्थिति में भी अब उसे अपराधी नहीं माने जाने का फैसला आ चुका है। मतलब यह है कि मानवीय गरिमा की पहचान के लिए उसकी निजता और गोपनीयता को एक सफल लोकतंत्र में हमेशा तरजीह दी जाती है। जब एक नागरिक अपने शरीर पर पूर्ण अधिकार का भाव खो देगा तो ऐसी स्थिति में वह अलगाव की तरफ बढ़ सकता है। जहां तक राष्ट्रीय सुरक्षा और नागरिकों तक योजनाओं का लाभ पहुंचाने का सवाल है तो बेशक इससे कोई समझौता नहीं किया जा सकता, किंतु सरकार को भी इस सूचना क्रांति और डिजिटल दौर में अपने नागरिकों की निजता और गोपनीयता की रक्षा की गारंटी के साथ साथ जवाबदेही तय करनी होगी, तभी Adhaar Card की विश्वसनीयता साबित हो सकती है। आइए अब नोट करिए इस लेख से जुड़ा हुआ क्या सवाल बनता है। सवाल है, क्या आधार की अनिवार्यता भारतीय संविधान के द्वारा नागरिकों को प्रदत्त निजता और गोपनीयता के मौलिक अधिकार का उल्लंघन है? आलोचनात्मक मूल्यांकन करें।